Hello modern stars, how are you all? I hope you all are fine and enjoying your studies at home. I am also fine. मैं भी ठीक हूँ बच्चों। चलिए आज हम एनवायरमेंटल स्टडीज़ में आर सेंस ऑर्गन्स के बारे में पढ़ेंगे। These are our five sense organs. ये हमारे पांच सेंस ऑर्गन्स हैं। आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इनके नामों को देखेंगे। आईज, आईज मीन्स आँख होता है। स्किन, स्किन मीन्स त्वचा। टंग, टंग मीन्स जुबान या जीभ भी कहते हैं। ईयर्स, ईयर्स मीन्स कान होता है। और नोज, नोज मीन्स नाक होती है। ये हमारे फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं। ये हम इन पांचों को सेंस ऑर्गन्स कहते हैं। हम इन्हें सेंस ऑर्गन्स क्यों कहते हैं, सबसे पहले हम इसे जानेंगे। Why are these five organs called sense organs? These organs act like window of the body. ये हमारी बॉडी में एक विंडो, एक खिड़की की तरीके से काम करते हैं। The body comes to know things around us through these five windows. हमारी बॉडी को बाहर की चीज़ों के बारे में इन्हीं पांच खिड़कियों से, इन्हीं पांच चीज़ों से या सेंस ऑर्गन से पता चलता है। सबसे पहला ऑर्गन हमारा यहाँ है eyes. What do our eyes do for us? हमारी आंखें हमारे लिए क्या करती हैं? Our eyes help us to see. हमारी आंखें हमें हेल्प करती हैं, मदद करती हैं देखने के लिए। हम अपनी आंखों से देख सकते हैं। इसके बाद हम कुछ और सेंस ऑर्गन्स देखेंगे। सबसे पहला हमारा यहाँ पर ईयर है। What do the ears do for us? हमारे कान हमारे लिए क्या करते हैं? Our ears help us to hear. हम अपने कानों से सुनते हैं, हमारे कान हमारी हेल्प करते हैं, मदद करते हैं सुनने के लिए। चलिए हम इसके बाद दूसरे सेंस ऑर्गन्स के बारे में जानते हैं। आपको कैसे पता चलता है कि आपकी मम्मा आपके लिए किचन में आपका फेवरेट फूड बना रही हैं, फेवरेट खाना बना रही हैं, या आपके किसी भी फ्रेंड ने अगर परफ्यूम लगाया हुआ है तो वो आपको कैसे पता चलता है, या आप रोज़ फ्लावर को स्मेल करते हैं, सूंघते हैं तो वो आपको कैसे पता चलता है कि बहुत ही खुशबू है उसमें। Yes, it is the nose. आप अपनी नाक से सूंघते हैं, स्मेल करते हैं। So it is the nose. Our nose help us to smell. हमारी नाक हमारी हेल्प करती है सूंघने के लिए, किसी भी चीज़ को स्मेल करने के लिए, जिससे हमें खुशबू का पता चलता है। इसके बाद हमारा दूसरा सेंस ऑर्गन यहाँ है टंग। यस बच्चों, जब आप किसी भी चीज़ को खाते हैं तो आपको कैसे उसका टेस्ट पता चलता है कि वो मीठी है, तीखी है, नमकीन है, स्मूथ है यानी कि मुलायम है या फिर रफ है, ये आपको कैसे पता चलता है। कोई भी आप ठंडा या गर्म खाते हैं तो आपको कैसे पता चलता है कि वो ठंडी है या गर्म है, ये आपको आपके टंग से पता चलता है, आपकी जीभ से आपको पता चलता है जो भी चीज़ आप खाते हैं उसका टेस्ट कैसा है। इसके बाद हमारा लास्ट सेंस ऑर्गन्स है स्किन।
Which is the largest organ of our body? हमारी बॉडी का सबसे लार्जेस्ट ऑर्गन, सबसे बड़ा ऑर्गन जो है वो कौन सा है? It is the skin. ये हमारी स्किन होती है, हमारी त्वचा है ये। Our body is covered by the skin. हमारी पूरी बॉडी, हमारा पूरा जो शरीर है ये त्वचा से, स्किन से कवर है। It give us the sense to sense of touch. We come to know many things just by touching them. Yes, हम अपनी स्किन से, अपनी त्वचा से किसी भी चीज़ को टच करके, छू करके उसके बारे में पता लगा सकते हैं। जैसे आप अपने हाथों से अगर गर्म चीज़ को छूते हैं तो आपको पता चल जाता है कि वो गर्म है, या ठंडी चीज़ को छूते हैं तो वो भी आपको पता चल जाता है कि वो ठंडी है। किसी भी रफ़ या सॉफ्ट चीज़ को आप छूते हैं तो वो भी आपको पता चलता है आपकी स्किन से। आज के लिए इतना ही बच्चों, thank you.